Hello everyone, welcome to Divija tutorial classes. ये हमारा Political science का इलेवेंथ लेक्चर है। जो भी बच्चे वन से टेन तक नहीं देखे हैं वो जाकर आप पहले उन्हें देख लीजिए। आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसके थ्रू हम जाकर लेक्चर को देख सकते हैं। ठीक है बच्चे, और जो भी बच्चे इस लेक्चर का या प्रीवियस सारे लेक्चर का आपको पीडीएफ चाहिए तो हमें आप लोगों को टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना पड़ेगा। ठीक है, टेलीग्राम चैनल को कैसे ज्वाइन करेंगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसके थ्रू आप जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेंगे। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने से एक और फ़ायदा है कि वहाँ पे एमसीक्यू क्वेश्चन हम देते रहते हैं, जिससे आपका एमसीक्यू का लेवल और भी अच्छा होते जाएगा। ठीक है बच्चे, तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। चलते हैं आज के अपने फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, who prepare the constitution of India in 1929। Hindi में पढ़ा लिखा है, देखिए 1928 में भारत का संविधान किसने तैयार किया था। ये देखिए आपके दिल्ली में आया हुआ है। तो भारत का संविधान किसने तैयार किया गया था, ठीक है, आपको कॉन्स्टिट्यूशन बताया है ना कब इंप्लीमेंट हुआ था, 26 जनवरी 1950 को। कब बन के तैयार हुआ था, तो 26 नवंबर 1949 को, याद रखिएगा बच्चे। ठीक है, तो देखिए कॉन्स्टिट्यूशन हमारा कब तैयार किया गया था, तो देखिए कॉन्स्टिट्यूशन आपका 1928 में एक बार इनका फ्रेम रखा गया था, समझ गए। ये फ्रेम कौन रखे थे, तो हमारे मोतीलाल नेहरू, समझ गए, मोतीलाल नेहरू रखे। तो इससे क्वेश्चन भी एक और भी आ सकता है कि हमारा साइमन कमीशन, साइमन कमीशन कब आया था, तो 1927 में, ये भी आपको बता दिए। ठीक है, अब देखिए यहाँ ऑप्शन दिया है कि doctor B R Ambedkar, Rajendra Prasad, Jawaharlal Nehru या मोतीलाल नेहरू। तो who prepare the constitution of India in 1929, 1929 का बात हो रहा है ना, तो 1929 में आप ऐसे भी एलिमिनेट करके आप मोतीलाल नेहरू लगा सकते थे, क्योंकि बी आर अंबेडकर क्या है, ये ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड थे। ड्राफ्टिंग कमेटी में कितने मेंबर थे, 7 मेंबर थे। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के बारे में, ये हमारे फर्स्ट प्रेसिडेंट थे। और पंडित जवाहरलाल नेहरू के बारे में जानते हैं आप, ये फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे। पंडित जवाहरलाल नेहरू के फादर कौन है, मोतीलाल नेहरू, उनके फादर है मोतीलाल नेहरू, जो ऑप्शन नंबर डी दे रखा है। ठीक है, तो मोतीलाल नेहरू किनके पिताजी, किनके, मोतीलाल नेहरू के बेटा कौन है, जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, जवाहरलाल नेहरू हमारे क्या थे, first prime minister of India. चल चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। ये जितने भी फैक्ट बताए हैं आप इसे लिख लीजिएगा। ओके बच्चे, first question, who appointed the chief election commission of India. Chief election commission of India को कौन अपॉइंट करता है, यानी देखिए यहाँ भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है। देखिए अभी कौन है हमारे चीफ इलेक्शन कमीशन, आपको बहुत बार बता चुके हैं, सुशील चंद्रा। ठीक है, और आपके इलेक्शन में कितने मेंबर होते हैं, 3 मेंबर होते हैं, ये आपके चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं। ठीक है बच्चे, देखिए अब इन्हें कौन अपॉइंट करता है, ये भी क्वेश्चन हम करा दिए। इन्हें अपॉइंट करते हैं हमारे प्रेसिडेंट साहब। ठीक है, इन्हें कौन अपॉइंट करता है, प्रेसिडेंट। अभी प्रेसिडेंट कौन है, रामनाथ कोविंद।
रामनाथ कोविंद। ठीक है, अभी ये हमारे भारत के राष्ट्रपति है। और उपराष्ट्रपति कौन है, आपको लास्ट लेक्चर में बताया था, वेंकैया नायडू। चलिए अब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया आपको ये भी बताए हुए हैं, एन वी रमना। ठीक है, अब प्राइम मिनिस्टर कौन है आपको पता ही है, हमारे नरेंद्र मोदी जी। ठीक, तो इससे जुड़ी ये सारे क्वेश्चन याद रखिएगा बच्चे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज के next question, main recommendation of Mandal commission was. ये देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, मंडल कमीशन। ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अब देखिए इससे जुड़े हमने एक फोटो भी लगा लिया है, आप यहाँ से भी आप देख लेंगे। देखिए फोटो लगाने का मेरा पर्पस ये है ना कि फोटो से ना आप लोगों को विजुअलाइज हो जाता है, आप ना इमेजिन कर लेते हैं किसी चीज़ों को, तो ज़्यादा देर तक दिमाग में आपको बना रहता है। जब हम नया जो हमारा लेक्चर आएगा ना, जब हम शुरू करेंगे नए वाले बैच के लिए, तो वहाँ मैं कोशिश करूँगा ना लेक्चर के साथ साथ आपको छोटे छोटे जो वीडियो है ना वो भी लगा कर दिखाएं, ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आए। मेरा एफर्ट यही है कि मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को इतना अच्छा बेहतरीन कंटेंट प्रदान करूँ, आपको क्वालिटी सेशन दूँ, ताकि आप अच्छे से याद कर पाए और अच्छा स्कोर कर पाए। इसी चैनल पर आपको सब चीज़ मिलेगा। ठीक है बच्चे, देखिए मंडल कमीशन के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। देखिए इधर इमेज लगाए हैं तो the Mandal commission, okay pen change कर लेते हैं। ठीक है, देखिए मंडल कमीशन के बारे में, मंडल कमीशन कब आया था, तो आपका 1979 में आया था। देखिए यहाँ पढ़ लेते हैं, the socially and educationally backward classes commission was establish in India first January 1979। अगर आपसे पूछा जाएगा मंडल कमीशन को कब स्टेब्लिश किया गया था, तो 1 जनवरी 1979 को। और कौन पार्टी ने स्टेब्लिश किया था, तो जनता पार्टी ने। ठीक है, और उस समय कौन प्राइम मिनिस्टर थे, तो मोरारजी देसाई, याद रखिएगा। ठीक है, और ये मंडल कमीशन के ही द्वारा ओबीसी को 27% आरक्षण मिला था, ओबीसी अदर बैकवर्ड क्लासेस। ठीक है बच्चे, तो ये इससे जुड़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लीजिएगा कितना ये मंडल कमीशन ये रहे। ठीक है, तो ये आप देख लीजिएगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, देखिए reservation of schedule caste, reservation of schedule tribes, reservation for edu socially and educationally backward. देखिए यहाँ पे लिखा है सोशली एंड एजुकेशनली बैकवर्ड, देखिए socially and educationally backward classes, तो आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही। ठीक है बच्चे, चलिए ये आप लोग ना जो भी बताते हैं इंपॉर्टेंट फैक्ट आप उसको लिख लीजिएगा, लिख लेने से ना आपको ज़्यादा देर तक याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज का next question, in America legislature is called. ठीक है, अब देखिए थोड़ा हम इधर फोटो के, इन दोनों फोटो के बारे में जान जाते हैं। ये हमारे कौन है, अमेरिका के प्रेसिडेंट, इनका नाम क्या है, एक बच्चे ने बताया था, उनसे हम पूछे थे तो कमेंट में उन्होंने, सतीश नाम है उनका शायद आई थिंक, तो उन्होंने बताया था कौन है ये, जो बाइडन है।
अभी हमारे अमेरिका के राष्ट्रपति, और इसके पहले कौन से थे? ट्रंप जी, ठीक है। और ये देखिए कौन है, ये जो है वाइस प्रेसिडेंट है, इनका क्या नाम है? कमला हैरिस, ठीक है। जैसे आप, हम आपको बताए थे कि हमारे वाइस प्रेसिडेंट का काम क्या है, राज्यसभा में स्पीकर का काम करते हैं, चेयरमैन का काम करते हैं, वो सारा देखभाल राज्यसभा का वही करते हैं। जो भी कोई भी अगर लॉ पास होता है उनसे ज़्यादा डिबेट एंड डिस्कशन करवाना होता है तो सारा राज्यसभा करते हैं। वैसे ही वाइस प्रेसिडेंट कमला हैरिस का भी काम है। कमला हैरिस क्या करती है, सीनेट में जो भी डिबेट एंड डिस्कशन कराया जाता है वो कमला हैरिस कराती है। सीनेट मतलब वहाँ के राज्यसभा, ठीक है, वहाँ के राज्यसभा को सीनेट कहा जाता है। अब ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। In America legislature is called, America के लेजिस्लेचर को क्या कहते हैं? लेजिस्लेचर के मतलब लोकसभा, वहाँ के लोकसभा को क्या कहा जाता है? कांग्रेस। दिया ऑप्शन, हाँ कांग्रेस कहा जाता है। और देखिए कांग्रेस को एक और नाम भी बोलते हैं हम, लोअर हाउस, ठीक है। लोअर हाउस मतलब लोकसभा भी, और आप जब यूएसए में बात करेंगे तो कांग्रेस हो जाएगा। अपर हाउस मतलब राज्यसभा, जब यूएसए में बात करेंगे तो क्या हो जाएगा? सीनेट। तो इन फोटो के बारे में जानकारी हो गई। ये कमला हैरिस है हमारे, ये कौन है? अमेरिका के कौन है? वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ठीक है। और जो बाइडन कौन है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, याद रखिएगा बच्चे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which, which one of the following state was born out of culture, ethnicity and geography, ठीक है। ये पूछा जा रहा है कि कौन से इसमें से जो स्टेट है वो कल्चर, एथनिसिटी को डिनोट करता है, ठीक है बच्चे, ठीक है। तो देखिए यहाँ दो इमेज भी लगा है इससे रिलेटेड, ठीक है। देखिए लिखा है कि which state was born out of culture, ethnicity and geography, ये किस स्टेट को डिनोट करता है? तो ये हमारे नागालैंड को डिनोट करता है, ठीक है, नागालैंड, ये नागालैंड को डिनोट करता है। देखिए नागालैंड में कल्चर कैसा है, देखिए कैसे ये वहाँ ना एक तरह से कल्चर है, एक तरह से जैसे खेलना वोलना बताना उताना उनका एक रिवाज है एक तरह से, ठीक है। देखिए इधर ये सब वहाँ प्ले किया जाता है सारा चीज़ें, इधर देखिए, ठीक है, ये नागालैंड के लोग हैं। ट्राइबल पीपल का नाम सुने हैं ना आप, आदिवासी, वही सब वहाँ रहते हैं, ठीक है। तो देखिए अगर पूछा जाए एक और भी क्वेश्चन कि नागालैंड किस शेड्यूल में आता है, तो आप लोगों को हम बताए हैं ये सिक्स शेड्यूल में आता है। किस शेड्यूल में आते हैं? सिक्स शेड्यूल में। और सिक्स शेड्यूल में कौन कौन से स्टेट आते हैं, तो एक आपको ट्रिक बता रहा हूँ, देखिए ए टी एम, ठीक है, A T M M, A T M में मनी नहीं है, एम फॉर मनी होता है, तो ए टी एम में मनी नहीं है। आप जैसे याद रखेंगे ए टी एम में मनी नहीं है, इसमें सिक्स शेड्यूल में जितने सारे स्टेट आते हैं सारा याद हो जाए। कैसे? ए से आसाम, टी से त्रिपुरा, एम से मेघालय और एम से क्या हो गया आपका मिजोरम। ठीक है, तो एटीएम में मनी नहीं है, तो ए से आसाम, टी से त्रिपुरा, एम से मेघालय, एम से मिजोरम, ये चार जो स्टेट है ये सिक्स शेड्यूल में आते हैं। ठीक है बच्चे, ये नागालैंड जो है इसका ऑप्शन सही होगा। नागालैंड से जुड़ी देखिए ये आपका इनका कल्चर है, एथनिसिटी है, ये सारा देखिए फोटो लगा दी इसलिए। ओके बच्चे, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये सब आप लोग लिख लीजिएगा, ठीक है, जो बताते हैं। आज का हमारा सिक्स क्वेश्चन है, in modern democracy power sharing arrangement can take in the following way. मतलब पावर शेयरिंग अरेंजमेंट, जैसे अगर आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा तो हम क्या बोले, उसको दो बार तीन बार पढ़ेंगे। तो पावर को शेयर करने के बाद यहाँ कहा रहा है कि पावर, देखिए क्या लिखा है, power sharing arrangement. Democracy, democracy क्या क्या पावर शेयर करता है, यहाँ देखिए, among different organ of government. हाँ, जो भी हमारे डिफरेंट गवर्नमेंट ऑफ ऑर्गन है, जैसे मान लीजिए स्टेट है, उनका भी कुछ अधिकार होता है, आपका विलेज लेवल का भी अधिकार होता है, डिस्ट्रिक्ट लेवल का भी अधिकार होता है, सेंटर का भी अधिकार है। तो सब किसी का अलग अलग ऑर्गन है कि नहीं, अंग है कि नहीं। देखिए लिखा है सरकार के विभिन्न अंगों में, तो सरकार के विभिन्न अंग है, जी हाँ, ये भी सही हो जाएगा। Among government at a different level, हाँ गवर्नमेंट के डिफरेंट डिफरेंट लेवल होते हैं, जैसे बताया ना state level, centre level, village level, district level, ये भी सही है। अमंग डिफरेंट सोशल ग्रुप, हाँ बहुत सारे सोशल ग्रुप भी होते हैं, जैसे गवर्नमेंट है अलग अलग सोशल ग्रुप बनाया है ना विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच, ठीक है, तो इनका सोशल ग्रुप भी है। और लास्ट में क्या दिया, all of the, all of them. इसमें से ये जो तीनों ऑप्शन है ना वो तीनों का तीनों सही है। ये तीनों पावर डेमो, यहाँ डेमोक्रेसी पावर शेयरिंग अरेंजमेंट, ये तीनों जो है वो डेमोक्रेसी को डिनोट करता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका, डी सही हो जाएगा। ओके बच्चे, चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का हमारा सेवन क्वेश्चन है, which on which one of the following subject is of union list. देखिए यूनियन लिस्ट का बात कर रहे हैं कि कौन इसमें से सब्जेक्ट जो है यूनियन लिस्ट को, यूनियन लिस्ट को डिनोट करता है। देखिए आपको पता है ना यूनियन, ये दिल्ली में आ चुका है, union list, state list and concurrent list, ये किस शेड्यूल में आते हैं, सेवन शेड्यूल में आते हैं, ये आपको बता दिए, ठीक है। और इसमें कितने कितने लिस्ट होते हैं वो भी एक बार बता दे रहे हैं। यूनियन में सौ लिस्ट होते हैं, स्टेट में आपके इकसठ लिस्ट होते हैं और कंकरेंट में आपके फोर्टी सेवन लिस्ट होते हैं। यूनियन लिस्ट के मतलब हुआ ओनली इस पे जो भी नियम और कानून बनाना होगा यो यूनियन बनाएगा, यानी सेंटर बनाएगा, ठीक है। और स्टेट फोर्टी, सिक्सटी वन जितने भी लॉ है आपके सब्जेक्ट आते हैं उनके द्वारा स्टेट के द्वारा लॉ बनेगा। और कंकरेंट लिस्ट का में स्टेट और यूनियन दोनों लॉ बना सकते हैं, ठीक है, ये समझ गए।
तो पूछा जा रहा है कि इसमें से कौन यूनियन लिस्ट है? पुलिस नहीं, पुलिस तो आपका स्टेट लिस्ट है, ट्रेड ये भी स्टेट लिस्ट है, फॉरेन अफेयर ये जो आपका फॉरेन अफेयर है ये आपका यूनियन लिस्ट है। आप देखे होंगे कि जो भी सेंटर, जैसे आपके अभी कौन है फॉरेन, फॉरेन मिनिस्टर कौन है? एस जयशंकर, ठीक है। तो एस जयशंकर जी कहीं कहीं यात्रा करते रहते हैं, यूएसए गए, जापान गए, चाइना गए, बांग्लादेश गए, अफगानिस्तान गए, जो भी मीटिंग वगैरह होता है ये सारा कौन कंडक्ट करते हैं ये, तो इस पर कौन नियम बनाएगा? आपका सेंटर बनाएगा। तो क्या हो जाएगा? फॉरेन अफेयर। अभी कौन है हमारे फॉरेन अफेयर? एस जयशंकर, ठीक है, लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, चलिए एस जयशंकर लिख लीजिएगा बच्चे। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Religion can never be separated from politics said, कहा रहा है यहाँ पर, कहा जा रहा है कि religion can never be separated from politics said. Hindi में धर्म को राजनीतिक से कभी अलग नहीं किया जा सकता। ये कौन कहा है? तो ये हमारे महात्मा गांधी ने बोले, हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। महात्मा गांधी के जन्म कब हुआ था? दो अक्टूबर को, और इनके ही जन्मदिन पर हम क्या मनाते हैं? स्वच्छता अभियान, ठीक है। जो भी अभी दो, हमेशा दो तारीख को आप देखते हैं, दो अक्टूबर को पहले ही हमारे मोदी जी अनाउंस कर देते हैं कि पूरे, पूरा एकदम अच्छे से सफाई होना चाहिए हमारे इंडिया को, ठीक है। तो स्वच्छता दिवस कब मनाया जाता है? महात्मा गांधी के जन्मदिन, जन्मदिन पे। अब देखिए महात्मा गांधी कौन कौन से मूवमेंट लाए थे इसके बारे में यहाँ देख लेते हैं। देखिए यहाँ लगा दिए इमेज, आप यहाँ से आराम से देख सकते हैं। इन्होंने मूवमेंट लाया था, चंपारण आंदोलन कब आया था? उन्नीस सौ सत्रह में। खेड़ा मूवमेंट कब आया था? उन्नीस सौ अठारह में। खिलाफत आंदोलन कब आया था? उन्नीस सौ उन्नीस में। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट कब आया था? उन्नीस सौ बीस में। सी, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट कब आया था? सविनय अवज्ञा आंदोलन उन्नीस सौ तीस में। क्विट इंडिया मूवमेंट कब आया था? उन्नीस सौ बयालीस में, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन। तो ये जितने भी आपके आंदोलन हैं आप क्या करेंगे, इनको लिख लेंगे और लिख कर याद कर लेंगे, या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और अपने फ़ोन में रखिएगा, वहाँ से याद कर सकते हैं। पर मतलब लिख लोगे ना तो ज़्यादा याद हो जाता है, इसलिए लिखना हम अच्छा कहेंगे। फ़ोन के लत कम लगाइए, ठीक है, बहुत ज़्यादा हार्मफुल है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? सी। ओके बच्चे, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who interpretate the constitution of India. Constitution of India को कौन इंटरप्रिटेट करता है, यानी कौन उनका रक्षा करता है, कौन उनका रक्षा करता है। तो आपको हमने कल बताया था कि कॉन्स्टिट्यूशन का रक्षा कौन करता है? सुप्रीम कोर्ट। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के पास क्या है, पावर है कि वो जुडिशियल रिव्यू कर सकता है। जुडिशियल रिव्यू, ठीक है, जुडिशियल रिव्यू और जुडिशियल एक्टिविज्म का नाम आप सुने होंगे, ठीक है। जुडिशियल रिव्यू कहाँ से लिया गया है? यूएसए से लिया गया है, ठीक है। तो जुडिशियल रिव्यू का मतलब हुआ ना कि जैसे मान लीजिए कोई लॉ पास किए गवर्नमेंट और वह लॉ आपके फंडामेंटल राइट को क्या करता है, वॉयलेट करता है, आपका अधिकार को छीनता है, तो सुप्रीम कोर्ट के पास क्या है, पावर है कि उस लॉ को नॉल एंड वॉइड डिक्लेयर कर सकता है। उन्हें कह सकता है कि ये लॉ मान्य नहीं रहेगा हमारे देश में।
तो भारत के संविधान का व्याख्या कौन करता है? हमारे सुप्रीम कोर्ट। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी सही हो जाएगा। ठीक है, लोकसभा नहीं ना, लोकसभा में तो आप लॉ को पास करते हैं, ठीक है, उसके बाद राज्यसभा में ले जाते हैं, दोनों से पास करने के बाद प्रेसिडेंट के पास जाता है, तो वो लॉ क्या हो जाता है? एक्ट में बदल जाता है। जब कोई लॉ को लोकसभा में इंट्रोड्यूस करते हैं, फिर राज्यसभा में इंट्रोड्यूस करते हैं, तो उनको क्या कहते हैं? बिल कहते हैं। ठीक है, जब यही बिल पे प्रेसिडेंट हमारे साइन कर देते हैं तो इनको क्या कहते हैं? एक्ट कहते हैं बच्चे। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is not a function of political party. ये दिल्ली में आया हुआ है आपके। कौन सा इसमें से पॉलिटिकल पार्टी का लक्षण है? देखिए हिंदी में पढ़ देते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा राजनीतिक दल का कार्य नहीं है? राजनीतिक दल का कार्य क्या नहीं है? To fill the political office. देखिए हर राजनीतिक दल का मान लीजिए कि कोई भी अगर पॉलिटिकल ऑफिस खाली है तो क्या करे, इलेक्शन कराया जाएगा, कंटेस्ट कराया जाता है ना इलेक्शन, तो ये आपका सही है। कंटेस्ट द इलेक्शन, हाँ इलेक्शन तो करवाया जाता है। ठीक है, टू पास द बजट, जो भी आपके पॉलिटिकल पार्टी है वो हमेशा क्या लाती है? बजट लाती है। देखते हैं आप सेंटर में बजट आता है, स्टेट भी अपने बजट लाती है, तो बजट भी लाती है, इलेक्शन भी होता है, to fill the political office भी फिल किया जाता है। क्या नहीं किया जाता है? Don't shape the public opinions. Hindi इसका देख लीजिए, जनमत को आकार ना देना। ठीक है, जो हमारे पब्लिक ओपिनियन है उनका आकार जो नहीं देते हैं। इसमें से देखिए ऑप्शन नंबर दिया है, ये तीनों क्या है? ये तो पॉलिटिकल पार्टी के फंक्शन है। इसमें से don't shape the public public opinion है, ये पॉलिटिकल पार्टी का ऑप्शन फंक्शन नहीं है। तो आंसर नंबर क्या हो जाएगा? डी सही हो जाएगा। ठीक है बच्चे, चलिए ये ज़्यादा ये मतलब आपके डेमोक्रेसी से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन करवा भी दिए हैं आप लोगों के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ओ आज ये मेरा लास्ट, आज का ये लास्ट क्वेश्चन था। ठीक है बच्चे, जो भी बच्चे देख रहे हैं इस लेक्चर को, आप उन्हें क्या करेंगे, नोट डाउन करते जाएंगे जो इंपॉर्टेंट फैक्ट बताते हैं अपने नोटबुक में। और देखिए थोड़ा हिंदी मीडियम के बच्चे के लिए एक सजेस्ट है कि आप क्या करें, कुछ कुछ चीज़ें ना आप इंग्लिश में याद करना शुरू करें। पता है क्यों? देखिए इंग्लिश में आप याद करेंगे तो आपको ही फायदा होगा। जैसे मान लीजिए कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन संविधान हो गया, संविधान का इंग्लिश में क्या बोलते हैं? कॉन्स्टिट्यूशन बोलते हैं। विधानसभा, ठीक है, लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति, ठीक है, प्रधानमंत्री, ये सब छोटा छोटा चीज़ें हैं ना, आप उनका इंग्लिश याद करेंगे ना तो फायदा ये होगा ना कि आपको आगे चल के फ्यूचर की हम बात करें, फ्यूचर में काफ़ी फायदा होगा।
इसीलिए हम थोड़ा ज़्यादातर कोशिश करते हैं ना क्वेश्चन को इंग्लिश में ही पढ़ने के लिए। इंग्लिश में क्वेश्चन पढ़ेंगे तो आप लोगों के लिए भी अच्छा सुविधा होगा। आपके इंग्लिश अच्छे नहीं हो रहे हैं तो कैसे अच्छे होंगे? आप रीड कीजिए ना, ज़्यादा से ज़्यादा रीड कीजिए, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा वर्ड मीनिंग याद कीजिए, वोकेब याद करिए, ठीक है। जितना ज़्यादा आप वर्ड मीनिंग याद करेंगे उतना आपका इंग्लिश ठीक होगा। तो हिंदी मीडियम के बच्चे ना, आप इंग्लिश पे थोड़ा फोकस कीजिए, आपका इंग्लिश ठीक हो जाएगा। हाँ, और एक और चीज़ मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है, जैसे जिस भी बच्चे को ना, अगर मान लीजिए आपको फ्री में इंग्लिश पढ़ना है, ठीक है, तो एक संस्था चली है मार्केट में, एनजीओ चलाती है, एफ ई ए, ठीक है, मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, एक F E A, F E एक संस्था है जो इंग्लिश में आपको फ्री कोर्स करवाती है, इंग्लिश में आपके फ्री कोर्स करवाती है, एक रुपया भी यहाँ पे नहीं लगता है। ये बहुत ही अच्छा एक एनजीओ है, ठीक है, ये बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ आपको इंग्लिश एकदम फ्री में पढ़ाया जाता है, विदाउट फ्री ऑफ कॉस्ट, एक रुपया भी नहीं लगता है और बेहतरीन। अगर आप कहीं पैसा लगा के पढ़ रहे हैं ना, तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप एफ ई ए ज्वाइन कर लीजिए। एफ ई ए ज्वाइन कर लेंगे ना तो आपका सच्ची बोल रहा हूँ इंग्लिश बहुत अच्छा हो जाएगा, इंग्लिश काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगा, ठीक है। तो इंग्लिश इंप्रूव हो जाएगा तो और अच्छा है, क्योंकि वहाँ पे ना उस एफ ई ए क्लासेस में सारे बच्चों को इंग्लिश ही बोला, बोलने का अधिकार है, आपको हिंदी नहीं बोलना है, एकदम इंग्लिश ही बोलना है। तो ये क्लासेस ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों चलते हैं। अभी ऑनलाइन चल रहा है बिकॉज ऑफ कोविड नाइन्टीन, ठीक है, और बाद में ऑफलाइन चलने लगेगा। तो आप लोग अगर ज्वाइन नहीं किए ना तो आप ज्वाइन कर लीजिए। इससे देखिए बच्चे, अगर आप लोगों को लगता होगा कि सर को इससे कुछ फ़ायदा है, तो कुछ फ़ायदा नहीं है हमें, एक मतलब कुछ भी फ़ायदा नहीं। हम चाहते हैं आप लोगों का डेवलपमेंट हो, आप पढ़ के कुछ अच्छा बने, तभी तो आप बोलेंगे कि हाँ एक सर थे Divija Tutorial classes में पढ़ाते थे, वो हेल्प करते थे हम लोगों को, अच्छे अच्छे बातें बताते थे। तो आप लोग एफ ई ए ज्वाइन कर लीजिए जिनको इंग्लिश को अच्छा करना है। अभी आप नहीं करेंगे क्योंकि आपका एग्जाम है, NTSE का एग्जाम आने वाला है, तो आप नहीं करेंगे, आप अपने एग्जाम पे फोकस कीजिए। जब आपका एग्जाम हो जाएगा उसके बाद इनके बारे में सोचिएगा। जो बच्चे ज्वाइन नहीं किए उनको बोल दीजिएगा ज्वाइन करने के लिए, ठीक है, फ़ायदा काफ़ी ज़्यादा रहेगा। ओके बच्चे, तो मिलते हैं आपको नए लेक्चर में नए जोश के साथ। Thank you for watching, have a nice day.